दोस्तों नमस्कार आज के हमारे इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही महत्पूर्ण जानकारी देने वाला हूँ जो की बकरों की ग्रोथ के लिए बकरियों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है और अकसर हम इस मैटर को स्किप कर देते हैं छोड़ देते हैं और ग्रोथ प्रोपर हो नहीं पाती आप क्या क्या करते हैं ग्रोथ के लिए आप रेगूलरली जो समय बताया गया है उसके इसाब से डिवार्मिंग करवाते हैं लीवर टॉनिक भी आप देते हैं, मिंडरल, मिक्सर, मल्टी विटामिन्स, बहुत सारी चीजे आप देते हैं, संतुलित आर भी देते हैं, जो हमने बता रखे हैं, मक्का खिलाओ, वो खिलाओ, सारी की सारी चीजे अपने तरफ से देते हैं, जबरदास्त खर्चा अपने बक कही ना कही problem ऐसी हुई है कि जितने भी vitamin, minerals, nutrient आप खिला रहे हैं वो nutrient उसके सरीर में नहीं जा रहे हैं और वो क्यों नहीं जा रहे हैं उसके पिछे हमारा जो gastrointestinal tract है वो काम करता है मतलब पेट चारों पेट दोनों आते ये काम करती है और ये सब जब proper काम करेगी तब ही य रखना होता है सबसे बड़ी गलती Roman health के बारे में हम कर देते हैं कि हम तेल पिलाते हैं Roman health नहीं रहती इस वज़े हम सुका चारा बिल्कुल भी नहीं किलाते हैं Roman health नहीं रहती इसी लिए मैं आज एक ऐसा product आपको बताने जा रहा हूं मैं किसी company का परचार नहीं कर रहा हू मेरे पास आप देख पा रहे हैं bio weight YC gold इसका इस्तेमाल इस तरीके का आप कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते हैं जिसके अंदर हो saccharomyces servici क्या है इसके अंदर है saccharomyces servici हलागी बहुत सारे probiotic probiotic इसके अंदर मिलाए गया है उनको छोड़िए जिस powder के अंदर saccharomyces servici हो उस powder को powder आते हैं आपके market में मिल जाएंगे नजदी की market में इस नाम से नहीं तो और कई नामों से आते हैं उन नामों को आप देख लीजिएगा जिसमें लेटी फर अल्टरा भी है कुछ बता देता हूं bio bloom भी है active sap भी है go sack भी है तो बहुत सारे सेकी भी है तो ऐसे बहुत सारे product आपको market में मिलेंगे जो बकरों की growth के लिए important है सब कुछ आप खिला रहे हैं तो इतना सा खर्चा ओर कीजिए मातर 5 से 10 ग्राम रोज आपको देना है महिने में 15 दिन यानि alternate day दे दीजिए एक दिन चोड़ करके एक दिन दे दीजिए भाई growth के लिए ये बहुत ही शांदा है इसके साथ हम दिलवाते है milk of feed platinum powder क्योंकि उसमें सारा का सारा combination मिल जाता है minerals का और पिर outsourcing कौन कराएगा ये कराएगा भाई nutrient जो होते हैं उनको अंदर सरीर में जाने के लिए जो माध्यम चाहिए वो माध्यम ये परदान करेगा जो भी आप खिलाएंगे हम कहते हैं ना normal भासा में कि सरीर को लगना तो जो भी आप खिलाएंगे वो सरीर को तभी लगेगा जब digestion और metabolism proper होगा और ये उसको आपके लिए proper करवा देगा